हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ IAS Hindi platform पर। आज की चर्चा में अभी हम लोग बातचीत करने वाले हैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने जो बीती सरकार थी आंध्र प्रदेश में, इसके मुख्यमंत्री और इस सरकार के द्वारा किए गए एक बहुत ही बड़े कृत्य को लेकर के आरोप लगाए हैं। ये आरोप क्या लगाया गया है, इस पर हम लोग बातचीत करेंगे। दरअसल जो tirupati में लड्डू का निर्माण किया जाता है, जो लड्डू बनाया जाता है, उसी को लेकर के ये आरोप लगाया गया है। और इसमें ये बताया गया है कि साहब आपके समय में यानी आपकी सरकार में जो लड्डू बनाया जाता था उसके लिए दरअसल Animal Fat यानी कि जानवरों के वसा का इस्तेमाल किया जाता था, न कि घी का। और ऐसे में आपने इस मंदिर और इस लड्डू के साथ में, इस लड्डू की शुद्धता के साथ में छेड़छाड़ की है और निश्चित तौर पर यह आरोप अपने आप में बहुत अधिक गंभीर हो जाता है। हालांकि जो बीती सरकार थी यानी कि वाईएसआर कांग्रेस की जो सरकार थी, जिसमें जगमोहन रेड्डी बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही प्रभावी मुख्यमंत्री के तौर पर जाने जाते थे, उनके द्वारा इस आरोप का खंडन भी किया गया है। आखिर सच क्या है इसके बारे में अभी तक क्लैरिटी नहीं है, लेकिन आज की चर्चा में हम लोग इस बिंदु को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर इसमें क्या कुछ गतिविधियां देखी गई हैं। साथ ही हम लोग ये भी समझेंगे कि जिस tirupati बालाजी के बारे में बात की जा रही है, जिस tirupati laddu के बारे में बात की जा रही है, उसके संदर्भ में आपको कला और संस्कृति के दृष्टिकोण से भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कई बार एग्जामिनेशंस में इस पार्टिकुलर टॉपिक को लेकर के, tirupati मंदिर को लेकर के, tirupati laddu को लेकर के कई बार सवाल पूछे भी गए हैं, तो निश्चित तौर पर यह टॉपिक आपके लिए उपयोगी हो सकता है। आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं। सामने यहाँ पर मैंने एक न्यूज मेंशन किया है जिसमें ये इंडिकेट किया गया है कि Chandrababu Naidu claims animal fat used in Tirupati laddu, YSR Congress denies, यानी कि जो बीती सरकार थी उसके द्वारा इसको खंडित किया गया है। आखिर क्या सच है ये तो आगे आने वाले समय में ही पता चल पाएगा, लेकिन इस पर हम लोग बात आगे बढ़ाएंगे। आगे बढ़ने से पहले एक और बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि यदि आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि बहुत ही बेहतर तरीके से, शानदार तरीके से आप जीएस की पढ़ाई करें, तो आपका स्वागत है P2I बैच के अंतर्गत, प्रतिज्ञा प्लस बैच के अंतर्गत। यदि आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल कीजिए। इसके अंतर्गत आप इस कोर्स को बहुत ही सिलसिलेवार तरीके से कवर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि यदि आप हिंदी माध्यम, इंग्लिश या इंग्लिश मीडियम में तैयारी कर रहे हैं तो आप इस कोर्स के जीएस के पाठ्यक्रम को बहुत ही शानदार तरीके से पूरा कर सकते हैं और इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिल सकता है। इसके अलावा आप में से कोई ऐसा कैंडिडेट है जो कि 2026 या 2027 के लिए सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहा है, तो उसके लिए लॉन्ग टर्म मॉर्निंग बैच की शुरुआत की गई है। तो इस बैच में भी आप DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करके एडमिशन ले सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि ये जो बैच है इसमें एडमिशन की अंतिम तिथि 20 सितंबर यानी कि कल तक ही है, इसलिए जल्द से जल्द इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए इस कोड का इस्तेमाल कीजिए और इसके माध्यम से जीएस की अपनी पढ़ाई शुरू कीजिए। निश्चित तौर पर इससे आपको लाभ मिलेगा। आगे हम लोग बातचीत करते हैं, फिर से उस महत्वपूर्ण बिंदु पर आते हैं। सामने आप देख रहे हैं तस्वीर में tirupati laddu बहुत ही फेमस है, इसे जीआई टैग भी मिला हुआ है। ध्यान रखिएगा, जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी कि भौगोलिक संकेतक के तौर पर भी इसको महत्व मिला हुआ है। आपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जीआई टैग के बारे में जरूर पढ़ा होगा। मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि भारत में कौन से ऐसे महत्वपूर्ण वस्तु को सबसे पहले जीआई टैग दिया गया था। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, मुझे उम्मीद है कि आप जरूर इसका उत्तर देंगे। तो बहरहाल यहाँ पर जिस tirupati laddu की बात कही जा रही है उसमें आरोप जो लगाया गया है वो ये दर्शा रहा है कि भाई इसमें शुद्धता को बरकरार रखने पर बल दिया जाता है और जिस तरीके से जो जानवर के वसा का इस्तेमाल किया गया है, Animal Fat का इस्तेमाल किया गया है घी के स्थान पर, उससे इसकी शुद्धता भंग हुई है और इसी आधार पर ये आरोप यहाँ पर लग रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बातें हैं समझने की वो ये है कि जिस तिरुपति बालाजी की बात हम कर रहे हैं, जिस तिरुपति मंदिर की बात हम कर रहे हैं, इसके बारे में क्या कुछ खास जानकारियां होनी चाहिए। सामने आप जो महत्वपूर्ण तस्वीर देख रहे हैं, महत्वपूर्ण जो विग्रह देख रहे हैं, ये कोई और नहीं बल्कि तिरुपति बालाजी की ही यह मूर्ति है जो कि खड़ी मुद्रा में वहां पर अवस्थित है। इसके अलावा ये जो आप पार्टिकुलर लोकेशन देख रहे हैं ये तिरुमाला का ही वह लोकेशन है जहां पर यह मंदिर अवस्थित है। इसके बारे में भी हम लोग और डिटेल में बातचीत करेंगे। यहाँ पर जो आरोप लगाया गया है मैंने आपको क्लियर कर दिया, जानवरों के वसा का इस्तेमाल करने का आरोप लगाया गया घी के स्थान पर। यह आरोप के दौरान कहा गया है कि जो तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम है, जो कि उस मंदिर से संबंधित सारा जो प्रबंधन है वो संभालता है, इस देवस्थानम के द्वारा जो कर्नाटक मिल्क फेडरेशन है, इस फेडरेशन को पहले सामान्य तौर पर घी के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता था, जो भी ऑर्डर होता था घी के लिए वो केएमएफ को दिया जाता था और इसके द्वारा जो घी का एक नंदिनी ब्रांड है वो नंदिनी ब्रांड ये आपूर्ति की जाती थी और इसी घी के माध्यम से जो लड्डू बनाया जाता था वो बहुत ही स्वादिष्ट भी माना जाता था, इनफैक्ट है भी, है ना। तो लेकिन जिस सरकार के समय में ये आरोप लगाया गया है उसमें ये कहा जा रहा है कि जो वाईएसआर कांग्रेस की सरकार थी, जबकि जगमोहन रेड्डी खुद मुख्यमंत्री की भूमिका में थे, तो इनके समय में जो ये कॉन्ट्रैक्ट है ये केएमएफ को न दे करके बल्कि एक निजी कॉन्ट्रैक्टर को दिया गया और इसी के कारण ये जो निजी कॉन्ट्रैक्टर है इसने शुद्ध घी जो होना चाहिए, जिस घी का इस्तेमाल परंपरागत तौर पर किया जाता था, उसका इस्तेमाल नहीं किया गया और उसकी एवज में Animal Fat का इस्तेमाल किया गया ये लड्डू बनाने में, और इसके कारण जो लड्डू की गुणवत्ता है उसमें भी कमी आई थी। इसको लेकर के भी शिकायतें दर्ज की जा रही थी। तो ये सब जो गतिविधियां यहाँ पर दिख रही हैं। अब जो इसमें सच्चाई है वो सच्चाई क्या है ये तो आगे जो खबर आएगी उसके आधार पर पता चल पाएगा। बहरहाल यहाँ पर मैं आपको tirupati मंदिर के बारे में थोड़ा बता देना चाहूँगा, जो कि आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से और आपकी जानकारी के दृष्टिकोण से बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। यदि आप कभी tirupati बालाजी का भ्रमण किए हैं तो निश्चित तौर पर आपको आइडिया होगा इनके बारे में, और यदि भ्रमण नहीं किए हैं तो आप कभी जाएंगे तो निश्चित तौर पर वहाँ का जो वातावरण है वो बहुत ही अधिक बेहतर है। मैं एक दो बार वहाँ पर गया भी हूँ और निश्चित तौर पर वह जो क्षेत्र है वह बहुत ही पवित्र होता ही है, बहुत पवित्र स्थान भी है वो। शुद्धता और स्वच्छता दोनों का वहाँ पर बहुत ही बेहतर तरीके से ख्याल रखा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। तो tirupati मंदिर में जो भगवान विष्णु के रूप को दर्शाया गया है वो वेंकट स्वामी के नाम से जाने जाते हैं, वेंकट स्वामी, या फिर जो tirupati बालाजी हैं वो इस रूप में पूजे जाते हैं, tirupati बालाजी के तौर पर इनको जाना जाता है। इनके बारे में जानकारी मिलती है दोस्तों कि कलयुग में मानव मात्र के कल्याण के लिए भगवान विष्णु के रूप के तौर पर इन्होंने अवतरण लिया था और इन्हीं की पूजा वहां पर की जाती है। इनके पूजा की जो विधि है उसे वैखानस आगम विधि कहा जाता है। वैखानस आगम विधि के बारे में जानकारी मिलती है कि संभवतः ब्रह्मा जी के द्वारा एक विखानस नाम के ऋषि मुनि थे, उन्हीं को इस परंपरा के बारे में जानकारी दी गई और वो बाद में वो परंपरा कंटिन्यू रही और उसी को आज भी यहाँ पर पूजा पद्धति के तौर पर इस्तेमाल में लाया जाता है। इसको वैखानस आगम पद्धति कहा जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। जो इस मंदिर की स्थापत्य शैली है वो द्रविड़ शैली है, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। ये कई बार एग्जामिनेशन में इस तरीके से सवाल पूछा भी जाता है। और इस संदर्भ में ये भी मैं आपको बता दूं कि जो इसकी भौगोलिक स्थिति है ये है तिरुमाला में, और तिरुमाला का जो क्षेत्र है वहां पर सात पहाड़ियां हैं जहां पर इसके बारे में जानकारी मिलती है। जो तिरुमाला है वो चित्तूर जिला में है, आंध्र प्रदेश में, और ये जो सात पहाड़ियां हैं ये हैं शेषाद्री, वेंकटाद्री, नीलाद्री, नारायणाद्री, गरुड़ाद्री, वृषभाद्री और अंजनाद्री। इन सात पहाड़ियों से शोभित है ये तिरुमाला का क्षेत्र और यहीं पर tirupati बालाजी का भव्य मंदिर भी अवस्थित है। तो ये सारी जानकारियां मैंने इस टॉपिक के माध्यम से आपको बताई हैं। निश्चित तौर पर इसके माध्यम से आप tirupati बालाजी के संदर्भ में जो भी महत्वपूर्ण कला संस्कृति के कॉन्टेक्स्ट में इंफॉर्मेशन होने चाहिए थे आप जानेंगे और इससे आपको लाभ मिलेगा। मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। और जो मैंने आपसे सवाल पूछा था जीआई टैग के बारे में कि भारत का सबसे पहला जो जीआई टैग है वो किस वस्तु को मिला था, किस उत्पाद को मिला था, ये आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। All the best.
Hindi में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.